हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए Luqaimat की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये अरेबियन डेजर्ट है, बहुत ही डिलीशियस होता है। इसकी रिजेम्बलेंस थोड़ी बहुत गुलाब जामुन जैसी होती है, बट ये काफ़ी अलग होता है। इसकी रेसिपी बहुत डिफरेंट है, बट बहुत टेस्टी होता है। तो चलिए विदाउट एनी फर्दर डिले हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर मैंने 100 ग्राम मैदा लिया है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून नमक और वन टीस्पून यहाँ पे मैं शक्कर ऐड कर रही हूँ। वन टीस्पून ही हम इसमें ऑयल भी ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ इंस्टेंट ईस्ट। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर वन टीस्पून भर के मैंने कॉर्नफ्लावर ऐड किया है। कॉर्नफ्लावर डालने के बाद हम इसे एक बार मिक्स करेंगे। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ पानी। यहाँ पर मैंने 110 ml पानी ऐड किया है। यहाँ पर हमें सारा पानी एक साथ में यूज़ नहीं करना है। मैं यहाँ पे दो बार मैं ऐड कर रही हूँ, तो पहले ऐड करके मैंने इसे अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर रही हूँ। पूरा मिला के मैंने यहाँ पे 110 ml water use किया था। अब हमें इससे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की, ना बहुत ही ज़्यादा लिक्विड ही होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए। अब हम इसे कवर कर देंगे। कवर करके हम इसे 30 मिनट्स टू वन आवर के लिए छोड़ देंगे प्रूफिंग के लिए। अब यहाँ पर हमें शुगर सिरप रेडी करना है। उसके लिए मैंने एक कप शक्कर ले ली है और हाफ कप इसमें मैं पानी ऐड कर रही हूँ। अब हम इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मीडियम टू हाई हीट पे हम इसे बॉईल होने देंगे। जब यहाँ पर हल्का सा बॉईल आना स्टार्ट हो जाए, देखिए इस तरह से, अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे half teaspoon lemon juice, one four teaspoon यहाँ पर हम ऐड कर देंगे कार्डमम पाउडर। अगर आपके पास कार्डमम पाउडर नहीं है तो आप वेनिला एसेंस भी ऐड कर सकते हैं। इन चीज़ों को हम हल्का मिक्स देंगे। अब हम इसे मीडियम टू हाई हीट पे अच्छे से बॉईल आने तक पकाएंगे। अब यहाँ पर बॉईल आना शुरू हो गया है, शक्कर मेल्ट हो गई है। अब यहाँ पर गैस हम बंद कर देंगे और सिरप को ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये सिरप एकदम ठंडा हो गया है, रूम टेम्परेचर पे आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून केवड़ा वाटर, दो टेबलस्पून भर के यहाँ पर हम हनी ऐड कर देंगे। हनी ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को हम एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसे फ्रिज में ठंडा होने रखेंगे एक से दो घंटे के लिए। एक घंटे के बाद देखिए कुछ ये इस तरह से हो गया है, ये अपनी साइज़ से ऑलमोस्ट डबल हो चुका है। अब हम इसे ओपन कर लेंगे। अब यहाँ पर हम हाथ से या स्पैचुला की हेल्प से इसे एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें जो भी एयर है वो रिलीज़ हो जाए, वरना जब हम इसे फ्राई करेंगे तो इसके फटने के चांसेस होते हैं। तो ये देखिए अब ये यहाँ पर रेडी हो गया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे।
अब फ्राइंग के लिए यहाँ पे मैंने ऑयल ले लिया है। ऑयल को मैंने अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। इसे हमें मीडियम टू हाई हीट पे फ्राई करना है। अब यहाँ पे इसे हमें देखिए बहुत छोटे साइज़ के बॉल्स डालना है क्योंकि जैसे ये तेल में जाते हैं, फूल जाते हैं, उनका साइज़ बड़ा हो जाता है। तो जितनी जल्दी जल्दी हो सके हम इसे डालेंगे और हमें इसे छेड़ना नहीं है जब तक ये खुद ब खुद इस तरह से ऊपर नहीं आ जाते हैं। एक बार ये सारे ऊपर आ जाए फिर हम इसे स्पून से हिलाएंगे। तो ये देखिए अब यहाँ पे सब ऊपर आ गए। अब जिस तरीके से हम गुलाब जामुनों को फ्राई करते हैं उसी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है ताकि इसमें सारी तरफ इक्वल कलर आए। तीन से चार मिनट लगेंगे और ये फ्राई हो जाएंगे। तो हमें कंटिन्यूसली इस तरह से ही इसे स्पून के मदद से घुमाते जाना है गोल गोल। तो ये देखिए धीरे धीरे इन्होंने कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है। अब ये देखिए यहाँ पर ये फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसे निकाल लूँगी, मैं इसको आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए ये कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है। अब सारों को मैं निकाल लूँगी टिश्यू पेपर पे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो इस टिश्यू पेपर में अब्जॉर्ब हो जाए। अब यहाँ पर हमारे Luqaimat फ्राई हो गए हैं और शुगर सिरप भी यहाँ पे ठंडा है, फ्रिज से निकाला हुआ शुगर सिरप है। अब इसके अंदर हम सारा Luqaimat डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से इसमें डिप करेंगे। इसमें हमें इसे बहुत देर तक डिप नहीं करना है, thirty seconds to forty seconds बहुत है। जितना ज़्यादा हम इसे इसमें डिप करके रखेंगे उतना ज़्यादा ये मीठा होता जाएगा। थर्टी सेकेंड्स के बाद मैंने इसे शुगर सिरप से निकाल लिया है। अब मैं इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ रोस्टेड सेसमे सीड गार्निशिंग के लिए। बस अब ये रेडी हो गया है। मैं इसे एक बार आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कि अंदर से ये कितना सॉफ्ट एंड फ्लफ़ी है। ये देखिए। आज मैंने आपको Luqaimat की बहुत ही आसान सी रेसिपी दी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। सर्विंग के वक्त अगर आप चाहें तो जो शुगर सिरप हमने प्रिपेयर किया था वो भी थोड़ा सा ड्रिजल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए। Bye bye.